आइए आज हम शुरू करते हैं बीएसटी का यानी बिजनेस स्टडीज़ का चौथा चैप्टर, जो कि है व्यावसायिक सेवाएं। सबसे पहली बात, सेवाएं होती क्या हैं, और सेवाओं के साथ-साथ आपने उत्पाद भी शब्द सुना है। हम आइए इन दोनों शब्दों के बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारी लेते हैं। सबसे पहले उत्पाद की चर्चा करते हैं कि उत्पाद होता क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, एक टीवी दिख रहा है आपको, ये भी एक उत्पाद है। एक वाटर बॉटल दिख रही है, वो भी एक उत्पाद है। एक वॉशिंग मशीन दिख रहा है, वो भी एक उत्पाद है। इवन आपकी अगर डे टू डे यानी रोज़मर्रा की लाइफ में अगर आप देखें तो टेबल, चेयर, टिफ़िन यानी जिन वस्तुओं को या हम कह सकते हैं जो मूर्त वस्तुएं हैं उन्हें हम उत्पाद कहते हैं। और अगर हम मूर्त वस्तुओं को परिभाषित कर रहे हैं तो मूर्त वस्तुएं वे वस्तुएं होती हैं जिन्हें हम स्पर्श कर सकते हैं यानी छू सकते हैं, जिन्हें हम आंखों से देख सकते हैं और जिन्हें हम महसूस कर सकते हैं। तो उत्पाद वे सभी वस्तुएं क्या जो कि मूर्त होती हैं, जिन्हें हम स्पर्श कर सकते हैं, जिन्हें हम छू सकते हैं, जिन्हें हम देख सकते हैं और जिन्हें हम महसूस कर सकते हैं छू करके। तो ये हुई उत्पाद। अब बात आती है सेवाओं की। तो बच्चों, क्या आप सेवाओं को देख सकते हैं, छू सकते हैं और महसूस कर सकते हैं बाय टच? नहीं। सेवा को आप कैसे समझेंगे? जैसे कि किसी डॉक्टर ने यदि आपको दवाई लिख कर दी आपकी हेल्थ के लिए, ठीक है, तो वो अपनी सेवा दे रहा है, तो क्या आपने उसकी सेवा को टच किया? नहीं, ठीक है। क्या आपने उसकी सेवा को देखा? देखा एक सेंस में जैसे आपने फील किया, उसको महसूस किया कि नहीं वो हमारी मदद कर रहा है, भले ही हमसे कुछ फीस ले रहा है उसके बदले, लेकिन वह हमें मदद कर रहा है। तो अगर हम सेवाओं को परिभाषित करें तो सेवाएं जो होती हैं अमूर्त रूप में पाई जाती हैं, इन्हें ना हम देख सकते हैं और ना ही छू सकते हैं। अब आप बात करेंगे कि सेवाओं के उदाहरणों की। तो बच्चों, सेवाओं के अगर हम उदाहरणों की बात करें जो कि हम इस पाठ में चर्चा करने वाले हैं, वो सेवाएं हम जो बात करेंगे वो है बैंकिंग, बीमा, यातायात, वेयरहाउसिंग और इसके अलावा एक और है। लेकिन आपके सिलेबस में जो है वो दो टॉपिक पे गौर किया गया है या दो टॉपिक को उसमें इंक्लूड किया गया है, हम उसके बारे में विस्तृत से चर्चा करेंगे। वो है बैंकिंग सर्विसेज और दूसरी है बीमा सेवाएं। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि हमने उत्पाद और सेवाओं को समझा, आइए अब हम इनके बीच के अंतर को जानते हैं और अच्छे तरीके से इनको जानने की कोशिश करते हैं।
सेवाओं और वस्तुओं में अंतर। अंतर का आधार प्रकृति लेते हैं तो एक क्रिया अथवा प्रक्रिया जैसे सिनेमा हॉल में फ़िल्म देखना। और वस्तुओं की प्रकृति देखें तो एक भौतिक वस्तु जैसे किसी फ़िल्म का वीडियो कैसेट। विभिन्न रूपता अंतर का आधार हम दूसरा लेंगे तो इसमें सेवाओं में देखते हैं अलग अलग ग्राहक अलग अलग मांगे जैसे मोबाइल सेवाएँ। और वस्तुओं में देखेंगे अलग अलग ग्राहक मानव मांगों की पूर्ति जैसे मोबाइल फ़ोन। अभिन्नता तीसरा अंतर का आधार लेते हैं। सेवाएँ में हम समझेंगे उत्पादन एवं उपभोग एक साथ, जैसे जलपान गृह में आइसक्रीम खाना। और वस्तुओं में देखेंगे तो उत्पादन एवं उपभोग में अलगाव, जैसे दुकान से आइसक्रीम खरीदना। अब रहतिया देखते हैं, यानी इन्वेंट्री, अंतर का आधार लेंगे हम चौथा। तो सेवाओं में देखते हैं तो स्टॉक में नहीं रख सकते जैसे रेल यात्रा करना। और वस्तुओं में देखेंगे तो स्टॉक में रखा जा सकता है जैसे रेल यात्रा के लिए टिकट। संबद्धता अंतर का आधार लेंगे तो सेवाएँ देखते हैं, सेवाएँ उपलब्ध कराते समय ग्राहकों की भागीदारी जैसे फास्ट फ़ूड स्टॉल एवं स्वयं सेवा। और वस्तुएँ देखेंगे तो सुपुर्दगी के समय भाग लेना संभव नहीं, जैसे किसी वाहन का विनिर्माण। तो इस तरीके से हमने वस्तुओं एवं सेवाओं में अंतर को जाना। उत्पाद एवं सेवाओं में अंतर को जानने के बाद आइए अब हम अपने मेन टॉपिक पे आते हैं। हमारा मेन टॉपिक क्या है? हमारा जो मेन टॉपिक है वो है व्यावसायिक सेवा यानी BUSINESS SERVICES। अब ये BUSINESS SERVICES होता क्या है? अभी तक आप बिजनेस पढ़ते आ रहे हैं, आपने जाना बिजनेस क्या है, आर्थिक अर्जन करने का तरीका है, लाभ अर्जन करने का तरीका है, और अपने प्रसार करके, बिजनेस का प्रसार करके नेशनल ही नहीं इंटरनेशनल लेवल पे भी जो मार्केट है उसको कब्जा करने का तरीका है, और अपनी जो है अपनी ब्रांड इमेज बनाने का एक क्रिया है। हम इसे इस तरीके से जान सकते हैं। यदि हम व्यवसाय को जानने के बाद अब व्यावसायिक सेवा को समझें या अर्थ निकालें तो इसके अंतर्गत वे सभी क्रियाएँ या वे सभी सेवाएँ आती हैं जो कि हमने इसके पहले के चैप्टर्स में पढ़ा हुआ है। ठीक है, क्या पढ़ा था हमने कि वे सभी सेवाएँ जो कि व्यवसाय में मदद करते हैं। जो पांच नाम मैंने आपको बताया अभी, कौन-कौन से बताया? बैंकिंग सर्विसेज बताया, बीमा बताया, फिर मैंने बताया यातायात सेवाएं, वेयर हाउसिंग यानी संग्रहण बताया, और एक बात हुई थी संदेश वाहन की। तो ये जो पांचों सेवाएं हैं ये क्या होती हैं? व्यावसायिक सेवाओं के अंतर्गत आती हैं।
अब हमने व्यावसायिक सेवाओं को भी जान लिया है कि व्यावसायिक सेवाएं क्या हैं, मतलब व्यावसायिक सेवाओं का क्या मतलब है और कौन-कौन सी व्यावसायिक सेवाएं हम आगे पढ़ने वाले हैं। आइए अब जानते हैं कि इन व्यावसायिक सेवाओं की विशेषता क्या-क्या है। व्यावसायिक सेवाओं की जब हम विशेषता देखते हैं तो पहली जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है अदृश्यता यानी इंटैंजिबिलिटी। जैसे कि मैंने आपको बताया पहले ही कि जो सेवाएं होती हैं वो अमूर्त होती हैं, न उसे छुआ जा सकता है न उसे देखा जा सकता है, केवल उसे महसूस किया जा सकता है। आप बैंक में जाएंगे, वहाँ पैसे जमा करेंगे, उन वे लोग आपके पैसों को लेकर के आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। आपको मैसेज आएगा कि इतना अमाउंट जितना आप जमा करना चाह रहे थे आपके अकाउंट में जमा हो चुका है। तब आप उस सर्विस को फील करते हैं, उस सेवा को महसूस करते हैं। एक और उदाहरण ले तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे, वहाँ पे अपने रोग को बताएंगे, वो क्या करेगा, आपकी अच्छी तरीके से जांच करेगा। जांच करने के बाद वो आपको क्या करेगा, कितने टेस्ट कराने हैं, अगर कराने हैं तो, यदि नहीं कराने हैं तो कौन सी मेडिसिन यानी दवाएं आपको देनी है, वो सारी एक पर्चे में, जिसे हम इंग्लिश में प्रिस्क्रिप्शन और हिंदी में चिट्ठा कहते हैं, वो लिखकर आपको एक चिट्ठा देगा। तो वो जो चिट्ठा है वो सेवा नहीं है। सेवा क्या थी, जब उसने आपको पूरी तरीके से अच्छे से जांचा, आपके रोग को पहचानने की कोशिश की और उस रोग को दूर करने के लिए वो आपको दवाएं दे रहा है। तो ये जो सेवा है ये अमूर्त रूप में है, इसे न आपने देखा है न इसे छुआ है, इसे केवल आप महसूस कर सकते हैं। तो जो पहला बिंदु था अदृश्यता, इस तरीके से इसकी विशेषता स्पष्ट करता है। जो दूसरा बिंदु है हम वो देखते हैं, वो है असमानता यानी इनकंसिस्टेंसी। कैसे असमानता मतलब इनकंसिस्टेंसी। अब मान लीजिए आप एक टीचर का ही उदाहरण ले लेते हैं। क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है, कुछ जो हैं बहुत होशियार हैं, कुछ जो हैं थोड़े से उससे कम हैं और कुछ जो हैं थोड़े ज़्यादा ही कमज़ोर बच्चे हैं। तो क्या हर टीचर का व्यवहार उस सारे बच्चों के साथ एक साथ होगा? पॉसिबल ही नहीं है। क्या होता है at the time of teaching वो क्या करेगा या मैं क्या करूँगी कि जो ज़्यादा होशियार बच्चा है उसको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, ये मुझे पता है क्योंकि मैं रेगुलर क्लास में पढ़ाती हूँ, मुझे पता है ये होशियार बच्चा है, लेकिन मैं कॉन्सेंट्रेट किसके ऊपर रहूँगी, जो ज़्यादा कमज़ोर है या जो धीरे से समझते हैं। मेरा कॉन्सेंट्रेशन अगर इन बच्चों के ऊपर जो कि ज़्यादा होशियार, अगर उनके ऊपर मेरा कंसंट्रेशन 40% है तो 60% मेरा कमज़ोर बच्चों के ऊपर रहेगा। तो मेरे व्यवहार में डिफरेंस दिखा क्योंकि उन बच्चों को मेरी ज़्यादा ज़रूरत है।
ये तो टीचर का उदाहरण था। आप ऐसे ही बैंक में चले जाइए, बैंक में आप जब जाते हैं तो वहाँ पे जो बैंक के कर्मचारी होते हैं वो अलग-अलग तरीके से व्यवहार करते हैं अलग-अलग अपने क्लाइंट्स से। अब देखिए, कई प्रकार के क्लाइंट्स आते हैं। कुछ क्लाइंट्स ऐसे होते हैं जो पढ़े लिखे होते हैं, बातों को जल्दी समझ जाते हैं, हाईटेक होते हैं, टेक्नोलॉजी को जानते हैं, तो उनको समझाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। उनके कुछ क्लाइंट्स ऐसे होते हैं या जो बैंक को यूज़ कर रहे हैं लोग, उपभोक्ता जो हैं वो ऐसे होते हैं जो पढ़े लिखे नहीं होते, चीज़ों को नहीं समझते, तो उनका व्यवहार उनके लिए बदल जाता है। क्यों? क्योंकि उनको उन पर ज़्यादा जोर देना पड़ता है, उनको ज़्यादा चीज़ें समझानी पड़ती हैं कोई भी कार्य करने से पहले। हो सकता है कि जो व्यक्ति कम पढ़ा लिखा हो या जो चीज़ों को नहीं जानता हो, अगर यह सही परिभाषा हो सकती है इसकी कि चीज़ों को न जानने वाले, पढ़े लिखे लोग भी ऐसा कई बार होते हैं कि चीज़ों को नहीं जानते, जब नई चीज़ें आती हैं तो उसको जानने में टाइम लगता है। वैसे ही अगर बैंकिंग सर्विसेज में हम देखें तो रोज़मर्रा में देखें तो कई चीज़ें बदलती रहती हैं। जब कोई नई चीज़ आती है तो लोगों को समझाने में उसे समय लगता है, है ना। तो इसी तरीके से हम बैंक में भी देखें या और भी कई सेवाओं पेशेवरों को देखें तो उनके जो व्यवहार होते हैं अपने क्लाइंट्स के साथ अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जो कि इस दूसरे बिंदु में कहा गया है, यानी असमानता का व्यवहार। तीसरा बिंदु कहता है स्टॉक संभव नहीं। क्या सेवाओं का स्टॉक संभव हो सकता है? क्या आप डॉक्टर की जो सेवा है उसको आप स्टॉक करके रख सकते हो? आप अभी बीमार नहीं हो, लेकिन आप भविष्य में बीमार हो सकते हो, इसके लिए आप पहले ही डॉक्टर के पास जाएंगे और उसके पास उनसे सेवा लेंगे। क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। इसी तरीके से आप वकील के पास अपनी कोई समस्या लेकर जाएंगे और आप वो समस्या है ही नहीं आपकी, लेकिन इन फ्यूचर हो सकती है, तो इन फ्यूचर के लिए वो आपको सजेशन दे देगा, लेकिन एट ए टाइम वो सजेशंस आपको काम नहीं आएंगे। तो बेस्ट एग्जाम्पल हमने देखा डॉक्टर का कि डॉक्टर की जो सेवा है उसको आप स्टॉक करके नहीं रख सकते, है ना। उसके लिए क्या चाहिए कि जब सेवा की आवश्यकता है तब ही आपको सेवा लेनी पड़ेगी। मतलब जब आप बीमार होंगे तभी आप जाएंगे कहाँ? डॉक्टर के पास, और तभी वो आपको डायग्नोस करेगा या चेकअप करेगा आपका, या आपको अच्छे तरीके से आपको चेक करेगा और उसके बाद उस अनुसार आपकी दवाइयाँ लिखेगा। आगे हम बढ़ते हैं अगली विशेषता की ओर, जो कि है अहस्तांतरणीय, यानी नॉन ट्रांसफरेबल या इनसेपरेबल। इसमें क्या होता है, अगर हम देखें तो एक डॉक्टर का फिर से एग्जाम्पल ले लेते हैं कि अगर मुझे बीमारी है और मुझे डॉक्टर को दिखाना है, लेकिन मैं खुद ना जा कर के क्या कर रही हूँ, मैं अपनी एक दोस्त को भेज दे रही हूँ, तो क्या उससे मेरी समस्या का हल हुआ? नहीं। तो क्या होता है कि ये जो सेवा है वो अहस्तांतरणीय हो रही है। ठीक है, अगले बिंदु पे हम आते हैं, अगली विशेषता पे। अगली विशेषता कहती है कि ग्राहक की भागीदारी होना आवश्यक है, यानी कस्टमर पार्टिसिपेशन इन्वॉल्वमेंट। अब हम अगर इसमें देखें तो हर कस्टमर का उसकी सेवा को लेने के लिए पार्टिसिपेशन होना ज़रूरी है, यानी उसका इन्वॉल्वमेंट होना ज़रूरी है। मुझे कोई कंपनी खोलनी है, मेरा माइंडसेट है, मुझे प्लानिंग चाहिए कैसे करनी है, मुझे हेल्प चाहिए कि उस कंपनी को खोलने के लिए कौन-कौन से कानूनों का पालन करना पड़ेगा, कौन-कौन से सर्टिफिकेट्स बनाने पड़ेंगे, किन से किन से मिलना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं किसके पास जाऊंगी? सीएस के पास जाऊंगी। और ये सीएस क्या करेगा? मुझे हेल्प करेगा या मेरी मदद करेगा कि मैं अपनी कंपनी खोलूं। ठीक है, तो इसमें ग्राहक कौन हुए? मैं, यानी क्लाइंट कौन हुई? मैं, और मेरी भागीदारी होना ज़रूरी है। मैं अपने बदले अगर किसी और को भेज दूंगी तो क्या वो कार्य सही से होगा? नहीं। तो जो सेवा मिलनी चाहिए वो सेवा से मैं वंचित रह जाऊंगी। इसीलिए जो पांचवा बिंदु कहता है वो कहता है कि ग्राहक भागीदारी भी ज़रूरी है। पांचवा बिंदु समझने के बाद अगले बिंदु पर जाते हैं, वो है समकालीनता यानी साइमल्टेनिटी। अब क्या होता है कि जैसे ही हम बात कर रहे हैं सेवाओं की, तो सेवाएं हमेशा क्या एक जैसी साइमल्टेनियस नहीं होती है ना। कभी सेवा जो होती है प्राप्त हो जाती, कभी किन्हीं कारणों से सेवाएं प्राप्त नहीं होती, इसमें साइमल्टेनिटी बनी नहीं होती। अगर मान लीजिए आप किसी डॉक्टर के पास गए हैं और डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो क्या आपको वो सेवा दे पाएंगे? नहीं। तो वहाँ पे डॉक्टर का होना भी ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं, विशेषज्ञों द्वारा प्रदान किया जाना यानी प्रोवाइडेड बाय एक्सपर्ट्स। अब जिस तरीके की भी सेवा चाहिए आपको, उस तरीके की सेवा को अगर आप देखें तो वो आपको एक्सपर्ट्स ही दे सकते हैं। अगर बैंक्स में जाएंगे तो बैंक में काम करने वाले कर्मचारी अपने कार्य में एक्सपर्ट होंगे। अगर आपको बीमा लेना है तो उसके लिए जो एजेंट्स होते हैं या बीमा कंपनी में कार्य करने वाले लोग होते हैं वो अपने कार्य में एक्सपर्ट्स होते हैं, तो वो क्या करेंगे, आपको एज ए एक्सपर्ट राय देंगे। इसके अलावा अगर आप डॉक्टर से सेवा लेना चाहते हो, वो खुद अपने आप में एक्सपर्ट है, अपनी विशेष योग्यता रखता है अपने फील्ड में, तो वो आपको अपने तरीके से जांचेगा और आपको सेवा देगा। इसके अलावा आप वकील के पास जाते हो कोई समस्या लेकर के, तो वो अपने फील्ड में विशेष योग्यता रखता है और जानकारी रखता है, और इसके अलावा वो उस फील्ड का एक्सपर्ट है, तो वो आपको उस तरीके से जानकारी देगा, ये सेवा देगा। तो बच्चों इस तरीके से आपने व्यावसायिक सेवा को जाना है और उसकी विशेषताओं को जाना है।
आइए इनकी जब हमने विशेषताएं जान ली तो अब ये देखते हैं कि जो सेवा शब्द है कितने प्रकार के होते हैं। जो सेवा शब्द है वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला है व्यावसायिक सेवाएं, दूसरा है सामाजिक सेवाएं और तीसरी है निजी सेवाएं। जो पहली सेवा हम इसको विस्तृत रूप से अध्ययन करने वाले हैं, व्यावसायिक सेवाएं जो अभी तक हम पढ़ रहे थे, उसके अंतर्गत जैसे मैंने आपको बताया कि हम बैंकिंग सर्विसेज को जानेंगे, बीमा सेवाओं को जानेंगे, इन दो सेक्टर्स को हम अच्छे तरीके से समझेंगे और यातायात सेवाएं, संग्रहण सेवाएं, साथ ही साथ जो संदेश वहन सेवा है उसको हम छोटे रूप में जानेंगे। तो व्यावसायिक सेवाओं को समझ लिया हमने, यानी BUSINESS SERVICES को। अब बात आती है सामाजिक सेवा की। सामाजिक सेवा क्या होती है? जब यदि जो लोग क्या करते हैं, लोगों को खाना खिलाने का काम करते हैं बिना पैसे लिए, ठीक है, जो लोग दान करते हैं या जो लोग ऑर्फन मतलब जो बच्चे जिनके माता-पिता नहीं होते हैं उनको क्या करते हैं, उनके पढ़ाई लिखाई का खर्चा वहन करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो लोग करते हैं वो सब जो उनकी क्रियाएं होती हैं या जो सेवाएं होती हैं वो सामाजिक सेवा के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद तीसरी सेवा जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, निजी सेवा यानी पर्सनल सर्विसेज, बिल्कुल खुद की। मेरा लैपटॉप ख़राब हो गया है या मेरा मोबाइल ख़राब हो गया है, मैं जाऊंगी दुकान में बोलूँगी भैया इसको बना दीजिए या सर इसको देख लीजिए क्या समस्या है, इसमें सॉल्व कर दीजिए। वो जो दुकान वाला है वो मेरी समस्या को सॉल्व करके मुझे मेरा जो भी लैपटॉप है या मेरा जो फ़ोन है वापस करता है, तो वो मुझे क्या दे रहा है, सर्विस दे रहा है। तो वो मेरी पर्सनल सर्विस हुई, है ना। तो इस तरीके से हमने सेवाओं को तीन भागों में समझा। आइए अब हमारा जो मेन मुद्दा है व्यावसायिक सेवा, उसको हम डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं वो कितनी प्रकार की होती हैं। जैसे कि इससे पहले मैंने चर्चा की है वो पांच प्रकार की होती हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली है बैंकिंग सर्विसेज, दूसरी है बीमा सेवाएं, तीसरी है यातायात सेवाएं, चौथी है संग्रहण या भंडारण और पांचवा है संदेशवहन। आइए हम एक एक करके इनको छोटे-छोटे रूपों में समझते हैं। हम पहले जो बैंकिंग सर्विस है उसको शॉर्ट में समझते हैं। अब बैंकिंग ये जो बहुत ही कॉमन वर्ड है, क्या होता है बैंक में बच्चों? आप लोग देखे होंगे अपने पेरेंट्स को क्या करते हैं, वो जाते हैं पैसों को जमा करते हैं या जब पैसों की आवश्यकता होती है को पैसों को निकालते हैं, वहाँ पे क्या करते हैं, अकाउंट खुलवाते हैं। अकाउंट खुलेगा तब तो वहाँ पैसे जमा होंगे, है ना। उसके बारे में और अपन डिटेल में जानेंगे लेकिन बाद में, अब छोटे में समझ रहे हैं हम इसको। अकाउंट खुलाते हैं, पैसे जमा करते हैं, पैसे निकालते हैं, पैसों को फिक्स करते हैं, ये सारी क्रियाएँ बैंकों में होती हैं। इसके अलावा कौन-कौन सी क्रियाएँ होती हैं? इसके अलावा जो बैंक है हमें ड्राफ्ट सुविधा देते हैं, लॉकर सुविधा देते हैं। अब पूछेंगे लॉकर सुविधा क्या होती है? जो क्या है बच्चों कि अगर आपके आभूषण मम्मी के या हमारे फैमिली में जो आभूषण होते हैं या बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उनको अगर हम घर पे नहीं रख सकते, हमको कोई सेफ जगह चाहिए, तो ये बैंक्स क्या करते हैं कि अपने बैंकों में हमको सेफ लॉकर देते हैं। उनकी चाबी एक उनके पास होती है, एक हमारे पास होती है, ठीक है। वो लॉकर केवल तभी इस्तेमाल कर सकते हैं जब हम उनके सामने हों। वो क्या करेंगे, हमें वो लॉकर खोलने के लिए वो जो की है उसका इस्तेमाल करते हैं। बाकी हमारे एब्सेंस में वो लॉकर्स यूज़ नहीं किए जाते। हमें हमारे वस्तुओं को सुरक्षित रखने के लिए वो ये लॉकर सुविधा देते हैं। तो मैंने बताया ड्राफ्ट सुविधा बताई, लॉकर सुविधा बताई, even debit card, credit card. अब डेबिट कार्ड क्या होता है? डेबिट कार्ड क्या होता है? इसमें जो पैसे होते हैं हमारे अकाउंट में, उसके लिमिट के अनुसार हमको एक कार्ड इशू कर दिया जाता है, जिसे हम एटीएम भी कहते हैं। एटीएम कार्ड आप जानते होंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो कि हम एटीएम मशीन में डालते हैं और उसमें से पैसे निकाल लेते हैं, है ना, ठीक है। तो ये डेबिट कार्ड होते हैं। और क्रेडिट कार्ड क्या होता है? क्रेडिट कार्ड मतलब एक तरीके से बैंक से लोन लेना और वस्तुओं को खरीदना और उसके बदले में बैंक को थोड़ा सा ब्याज देना, जो कि अलग-अलग बैंकों का अलग-अलग होता है। तो बैंकों की जो सर्विसेज है उसको आपने समझा। क्या जाना कि बैंक में अकाउंट ओपन होता है, फिर वहाँ पे पैसे जमा किए जाते हैं, पैसे निकाले भी जाते हैं, फिक्स डिपॉजिट्स किए जाते हैं। इसके अलावा बैंक हमें कौन-कौन सी सुविधा दी जाती है, मैंने बताई, ड्राफ्ट सुविधा, लॉकर सुविधा, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ये सारी सुविधाएं देती हैं। अब जो दूसरी सेवा है उसको देखते हैं कि ये दूसरी सेवा क्या है। जो दूसरी सेवा है वो कहती है बीमा सेवा, यानी इंश्योरेंस। आजकल ये बहुत ही कॉमन वर्ड हो गया है इंश्योरेंस कराना। अभी कोविड काल में अगर आप देखें तो प्रत्येक व्यक्ति कोविड से बचने के लिए अपना इंश्योरेंस करा रहे हैं। सबसे पहला सवाल, इंश्योरेंस क्या होता है, इंश्योरेंस क्यों किया जाता है? अब देखिए बच्चों, अगर हम इसको समझें तो उसमें जो बीमा कंपनी क्या होती है, बीमा कंपनी जो होती है वो एक अमाउंट ले करके उस व्यक्ति का बीमा करती है जो वो बीमा कराना चाहता है, और उसके बदले वो रिस्क लेती है। किस चीज़ का? अब एक उदाहरण से समझते हैं। कोई ए व्यक्ति है, उसने क्या किया, अपना बीमा करवाया।
बीमा कराने के बाद एक ड्यूरेशन के लिए किया, मान लीजिए उस ड्यूरेशन पीरियड में उसकी डेथ हो जाती है, तो क्या होगा बीमा कंपनी, अब वो तो जाने वाला चला गया, लेकिन उसके जाने के बाद उसके परिवार की फाइनेंशियल हालत ख़राब हो जाएगी, तो ये बीमा कंपनी ही मदद करती है उस ए व्यक्ति के परिवार को कि वो फाइनेंशियल रूप से कमज़ोर ना पड़े। तो बीमा कंपनी क्या करती है, उस एक व्यक्ति के रिस्क को कवर करती है। तो इसमें क्या होना करना पड़ता है, जो व्यक्ति है जो बीमा ले रहा है वो प्रीमियम देता है। अब ये प्रीमियम कैसे देगा, वो उसके लिए गए बीमा पे डिपेंड करता है, साथ ही साथ कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। कोई क्या करते हैं, हर तीन महीने में अपना एक प्रीमियम भरते हैं, कोई क्या करते हैं साल भर में एक ही बार में पूरा प्रीमियम बटाते हैं। तो ये कंपनी टू कंपनी वेरी करता है और बीमा टू बीमा वेरी करता है। अगर हम बीमा सेवाओं के उदाहरणों को देखें तो इसमें जो उदाहरण हम देख सकते हैं, जीवन बीमा होता है, अग्नि बीमा होता है, चोरी का बीमा होता है, सामुद्रिक बीमा होता है, बहुत सारे बीमा होते हैं। इसके अलावा भी आजकल तो आँखों का भी बीमा होता है। आप जैसे कि जानते हैं कि आज जो दुनिया है वो बहुत ही हाईटेक हो चुकी है। बहुत सारे कंप्यूटर्स, लॉकर्स केवल आँखों के सेंस से, इवन अगर आप अपने जनरल लाइफ में देखें डे टू डे में, तो आप जो मोबाइल यूज़ करते हैं, कभी-कभी आप देखते हैं वो फिंगरप्रिंट लॉक होता है, ठीक है, कई मोबाइल जो होते हैं फेस लॉक भी होते हैं। जब इतना छोटा एपरेटस के लॉकिंग के लिए इतना ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी दिया जा रहा है, तो सोचिए जिन चीज़ों को सच में सिक्योर करने की आवश्यकता है उनके लिए क्या सुविधा होगी। तब जब क्या होता है, वहाँ पे ज़बरदस्त सिक्योरिटी की आवश्यकता होती तो लोग एज ए लॉकर कई बार क्या करते हैं, अपने आई लॉक कर देते हैं, फेस लॉक ऑप्शन कर देते हैं कि उनकी लॉकिंग उनके फेस के बिना या उनके आईज़ के सेंसर्स के बिना या उनके हैंड के या हाथ के प्रिंट के बिना वो लॉक खुलेंगे ही नहीं। तो क्या करते हैं, अब इसका भी वो क्या कराते हैं, बीमा कराते हैं, ताकि इन फ्यूचर अगर कोई समस्या आती है तो कंपनीज क्या करेंगी, उसके बदले में उनको पैसे पे करेंगे। अन्यथा वो क्या करेंगे, जितने ड्यूरेशन के लिए उन्होंने वो बीमा कराया है उसका प्रीमियम वो करते रहेंगे। तो ये हुई बीमा सेवाएं। आगे बढ़ते हैं, तीसरे जो सेवा है उसकी तरफ, वो है यातायात सेवाएं यानी ट्रांसपोर्टेशन। अगर हम ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो बहुत ही सिंपल है, जो है उत्पादन स्थल से उपभोक्ता स्थल तक वस्तुओं को ले जाने का कार्य कौन करेगा, ट्रांसपोर्टेशन सुविधाओं के अंतर्गत ही आएगा। तो वस्तुओं को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाने की जो समस्या है उसको दूर करने का कार्य कौन करता है? यही ट्रांसपोर्टेशन करते हैं। जैसे कि आप ट्रक जानते हैं, और भी कई चीज़ें हैं, तेल की टंकियों में दूर दूर से या गैस की टंकियों में जो है गैस जाती है, तेल बड़े बड़े टैंकर्स में जाते हैं, पानी भी जाता है। आप कई बार देखते भी होंगे कि बड़ी बड़ी ट्रॉली या ट्रक्स में क्या है, टू व्हीलर्स जा रहे हैं। तो इस तरीके से जो यातायात सेवाएं हैं वो मदद करती हैं किसकी, जो उत्पादनकर्ता होता है यानी मैन्युफैक्चरर, उसके उत्पाद को जो है उत्पादन स्थल से उपभोक्ता स्थल तक पहुंचाने की। अगली सेवा की ओर आगे बढ़ते हैं। अगली सेवा है संग्रहण या भंडारण यानी वेयर हाउसिंग। अब वेयर हाउसिंग क्यों की जाती है? जब वेयर हाउसिंग की आवश्यकता होती है कि वस्तुओं को सुरक्षित रखने के लिए। अब वस्तुओं को सुरक्षित रखना क्यों आवश्यक है? भाई वस्तुओं को सुरक्षित रखना इसलिए आवश्यक है क्योंकि क्या होगा कि अगर वस्तुएं सुरक्षित नहीं रहेंगी तो उनकी जब रिक्वायरमेंट होगी तब कैसे वो फुलफिल की जाएंगी, है ना। तो क्या होता है, जो है उत्पाद होते हैं उनका कंटिन्यूसली प्रोडक्शन होता रहता है, लेकिन सारा एक साथ तो कंज्यूम नहीं हो सकता ना, वो तो धीरे-धीरे कंज्यूम होगा, तो उसके लिए वेयर हाउसेस की ज़रूरत होती है। इसमें क्या होता है कि जब वस्तुओं का संग्रहण करना होता है तो ये जो भंडारण के लिए जो भंडार गृह बनाए गए हैं उसमें क्या किया जाता है कि भंडार गृह में जगह उपलब्ध कराई जाती है। जैसे ही भंडार गृह में उस उत्पादनकर्ता का स्टॉक रखा गया या उस उत्पादनकर्ता की वस्तुओं का स्टॉक संग्रहित किया गया, तभी से क्या हो जाता है, वह जो मैन्युफैक्चरर है या वो व्यक्ति जिसने अपनी चीज़ों को रखवाया है वो उस भंडार गृह को पैसे देने के लिए क्या होता है, उसके ऊपर पैसे की देनदारी लागू हो जाती है। मतलब अब वो क्या करेगा, क्योंकि उसकी वस्तुओं को सेफ रखने की जिम्मेदारी इस भंडार गृह ने ली है और उसने जगह भी दी है और सारी फैसिलिटीज़ दे करके, सर्विसेज दे के उसकी वस्तुओं को सेफ रख लिया है अपने पास कि जब आपको ज़रूरत होगी आप यहाँ से ले जाइए, तब तक आपकी वस्तुएं हमारे पास सेफ है। तब तक वो क्या करेगा, वो व्यक्ति जिसकी वस्तुएं हैं वो उस भंडार गृह के व्यक्ति को या उस भंडार गृह के मालिक को पैसे देगा। तो इस तरीके से संग्रहण या भंडारण जो है मदद करती है। आगे बढ़ते हैं, अंतिम जो है संदेश वहन यानी कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन क्यों इम्पोर्टेंट है? कम्युनिकेशन बच्चों हर जगह इम्पोर्टेंट है। यदि कम्युनिकेशन ही नहीं होगा तो कार्य जो होगा आगे ही नहीं बढ़ पाएगा। तो कार्य में रुकावट या बाधा ना आए, इसके लिए संदेश वाहन ज़रूरी है। आजकल सबसे इजीली अवेलेबल होने वाले संदेश वाहन कौन-कौन से हैं, क्या आप बता सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल, आपके मोबाइल फ़ोन्स, उसके अलावा आप मेल के थ्रू भी क्या करते हैं, संदेश वाहन करते हैं। इसके अलावा मोबाइल फ़ोन में भी आपके बहुत सारे छोटे-छोटे ऐसे ऐप्स हैं जिसके थ्रू आप क्विकली क्या कर सकते हैं, जो है अपने मैसेज को भेज सकते हैं। अब देखिए, मोबाइल फ़ोन आप यूज़ करते हैं एक काम करने के लिए कि फ़ोन करके सामने वालों को बताएंगे, लेकिन उसमें कई चीज़ें आने लग गई हैं आज। हम डॉक्यूमेंट्स शेयर करते हैं, पीडीएफ शेयर करते हैं, पिक्चर्स शेयर करते हैं, वीडियो शेयर करते हैं। ये सारी डेटा जो हम शेयर कर रहे हैं ये एक संदेश वाहक की तरह कार्य कर रहा है। तो इन सभी संदेश वाहकों का इस्तेमाल किया जाता है संदेश वाहन के लिए। अब बिजनेस पर्पस से हम देखें, जब हम देखें कि बड़े-बड़े एंटरप्राइजेस चलते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां चल रही हैं, तो उनके डिफरेंट डिपार्टमेंट या विभिन्न विभागों के बीच अगर उनको क्या रखना है, कोऑर्डिनेशन रखना है, तो वहाँ पे कम्युनिकेशन का होना ज़रूरी है, है ना। और मार्केट में बने रहने के लिए भी कम्युनिकेशन का होना ज़रूरी है। तो इस स्थिति में ये जो संदेश वाहक यंत्र हैं ये बहुत यूज़फुल होते हैं और अपनी सर्विसेज देते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से हमने क्या जाना कि व्यावसायिक सेवाएं कौन-कौन सी हैं और कितने प्रकार की हैं।